बहुत पुरानी बात है, उत्तरी सुमात्रा में एक छोटी सी जील के पास एक गरीब किसान रहता था, सारे दिन वह खेतों में काम करता था, कभी कभी जंगल जाकर लकडिया भी काटता था, जिन में से वह कुछ अपने लिए रख लेता था और शेश बेच देता था, जो पै बात भी कुछ पैसा बच जाए, तो अपने लिए कपड़े या टोपी आदी खरीद लेता था, वह बड़ा महनती था, भोर से ही उठकर काम में लग जाता था, अपनी आदत के अनुसार एक दिन वह सुबह जागा, तो उसने देखा कि चूलहा सुलगाने के लिए लकडिया नहीं बची है, यानि यह बहुत जरूरी था कि वह खेत में जाने से पहले कुछ लकडिया काट कर लाएं, पर उस दिन पहली बार ऐसा हुआ कि उसका कुछ करने को मन नहीं हुआ, उसे स्वयम पर आश्चर्य हुआ कि आज उसे हो क्या गया है, वह तो ऐसा आलसी कभी नहीं की रहा की काम पर न जाये, मगर उसका मन उस दिन बिलकुल राजी नहीं हुआ, अंतर उसने मचली पकड़ने का कांटा उठाया और जील की तरफ चल दिया, उसने अपने आप से कहा, चलो, कम से कम मचली ही पकड़ू, जील पर आकर उसने एक जगह कांटा पानी में डाला औ और एक बड़े पत्थर पर बैठ गया, तरहत्रे के विचार उसके दिमाग में आ जा रहे थे, जैसे पेट भरने लायक चावलों के लिए मुझे कितना श्रम करना पड़ता है, जबकि मेरे कुछ मित्र बहुत कम परिश्रम करने के बावजूद बहतर हाल में हैं, अपनी अ क्या इतनी बड़ी मचली है, वह हैरान था और जब कांटा बाहर निकाला तो और भी हैरान हुआ, उसके कांटे में फंसी मचली आम मचलियों जैसी नहीं थी, उसकी त्वचा धूप में हीरों की तरह चमक रही थी, जब वह मचली को उठाने को आगे बढ़ा, तो वह इंसा पानी आवाज में बोली, प्यारे किसान, मुझे पका कर खाने के लिए घर मत ले जाओ, मुझे किसी ऐसे धान के खेत में छोड़ दो जिसमें पानी भरा हो, और फिर कल दोपहर से पहले मुझे देखने आ जाना, यदी कल न आ सको तो भी कोई बात नहीं, अगले दिन आ जा रहा था, किसी तरह अटकटक कर उसने पूछा, तुम हो कौन, इसकी फिक्र मत करो कि मैं कौन हूँ, कृप्या मेरा कहना मानो, ठीक है, किसान ने कहा और उसे उठा कर पानी भरे धान के खेत की तलाश में चल दिया, दुर्भाग्य से ज्यादातर खेतों में पानी न के बरा वह चलता गया, चलता गया और गाउं के लगभग आखिरी खेत तक पहुँच गया, इस खेत में एक जगह उसे पानी भरा गड़ा नजर आया, अभी वह यह सोच ही रहा था, कि यदि मचली को यहां डाल दूँ, तो क्या वह जिन्दा रह पाएगी, तभी मचली ने कहा, प मैं जरूर आउंगा, किसान ने कहा, और मचली को पानी में छोड़ कर घर लोट आया, रास्ते भर वह उस विचित्र मचली के बारे में सोचता रहा, यहां तक की रात भर वह सो भी नहीं सका, अगले दिन वह बड़े सबेरे ही उठकर उस खेत की ओर चल पड़ा, उसे उठसुकता थी, इसलिए वह लंबे-लंबे डग भरते हुए चल रहा था, अभी सूरज नहीं निकला था, मटमेला सा अंधेरा था और सन्नाटा, जिसे पक्षियों के और जानवरों के स्वर बीच-बीच में भंकर देते थे, जब वह खेत के पास पहुँचा, तो उसने द भागना चाहा, उसे भागने का उपक्रम करते देख, वह महिला बोली, प्यारे किसान, भागो मत, दरो मत, मैं धूत नहीं हूँ, वही मचली हूँ, जिसे तुम कल शाम यहां छोड़ गए थे, अब मैं मनुष्य के रूप में हूँ, मुझे घर ले चलो और अपनी पतनी ब क्या तुम उस तूटे फूटे जोंपडे में रह सकोगी, जहां न तो किसान हैरान परिशान था, कुछ मत कहो, मैं जानती हूँ कि तुम एक गरीब किसान हो, वह किसान की बात काटते हुए बोली, ठीक है, यदि तुम सब जानती हो, और फिर भी एक गरीब व्यक्ति के काटने को राजी हो, तो मेरे घर में, मेरे जीवन में तुम्हारा स्वागत है, किसान बोला, तुम्हें केवल एक बात का ध्यान रखना होगा, भूल कर भी किसी से न कहना कि मैं आई कहां से, औरत में बदल गई मचली बोली, इतनी सी बात, निश्चंत रहो, मैं कभी, किसी से नहीं कहूंगा, किसान ने उसे भरोसा दिलाया, किसी से भी न कहना, कभी भी नहीं, मचली ने दुहराया, हाँ, हाँ, नहीं कहूंगा, किसान ने मुस्कुरा कर उसे आश्वस्त किया, किसान को लगा कि यह तो मामूली सी बात है, लेकिन किसी भी राज को पचा पाना सुबह जब पडोसियों ने देखा तो उन्हें आश्चर्य हुआ कि यह फटेहाल किसान ऐसी सुन्दर पत्नी कहां से पा गया। पेटा पैदा हुआ। वह भी अपनी मा जैसा ही सुन्दर था। उजला उजला रंग, काले घुंधराले बाल, मचली जैसी गोलगोल आखें। जब वह खाना खाने लायक बड़ा हुआ तो मचली खाने का शौकीन निकला। उसे और कुछ न मिले बस एक छोटा सा मचली का खाना बनाती और स्वय ही खेट पर लेकर जाती। एक दिन उसने अपने बेटे से कहा, बेटा, आज जरा देर हो गई है, मुझे बहुत से काम निक्टाने हैं, ये खाना लेकर तुम जल्दी से अपने पिता के पास जाओ। वे प्रतीक्षा कर रहे होंगे और भूखे भी ह बेटे ने खाने की टोकरी ली और चल दिया पर रास्ते में उसके साथ ही मिल गए और वह सब भूल भाल कर उनके साथ खेलने लग गया। वह कई घंटों तक खेलता रहा। जब उसे ध्यान आया तो उसने सोचा की अब तो बहुत देर हो चुकी है, फिर उसे भूख भी बताई, सुनकर पिता को बड़ा गुस्सा आया, उसने एक थपड उसकी कनपटी पर जड़ दिया और बोले मचली की ओलाद, शैतान लड़का, अब तु यहां क्या करने आया है। जा भाग यहां से, बेटा रोते रोते घर लोटा तो माने पूछा की क्या हुआ, बेटे न सारा किस्सा सुनाया और पूछा, पिता जी ने मुझे मचली की ओलाद क्या कहा, क्या यह सच है, हाँ बेटा यह सच है, मुझे अफसोस है कि तुम्हारे पिता ने राज खोल दिया, अब मैं कुछ नहीं कर सकती, तुम जल्दी करो, दोड़कर उस सामने वाली पहाडी तक पहुचो और जितनी जल्दी उस पर चड़ सकते हो, चड़ जाओ, मैं भी आती हूँ, अब जल्दी ही यह सारा छेत्र जल्मगन हो जाएगा, जल्दी करो, दोड़कर जाओ, उसकी माने कहा, बेटे के जाते ही माने जितनी शक्ती से बजा सकती थी, उतनी शक्ती से ड्रम ब बादलों से ढख गया, बादलों के गरजन और बिजली की चमकने लोगों में दहशक भर दी, तेज हवाने बड़े-बड़े पेड उखाड डाले, मूसलाधार बारिश होने लगी, थोड़े ही समय में सारे क्षेत्र में एक-एक मीटर पानी भर गया, लोग घबरा रहे थे चीक पुकार मच गई थी, सुरक्षित शेत्र की तलाश में लोग बधवास भाग रहे थे, जो लोग उची जगहों पर पहुँच सकेवे बच गए, शेश बाड़ की भेंट चड़ गए, कितने ही मवेशी मारे गए कुछ दिनों बाद बाड़ का पानी उतर गया, लेकिन जहां किसान की जोंपड़ी थी, वहाँ पानी भरा रहा, बलकि उसका स्तरलगातार बढ़ता ही गया अंता उसने एक जील की शकल अक्तियार कर ली, बाद में इस जील का नाम पड़ा तोबाजी इस जील के पास के निवासियों का मानना है कि वह मचली जो औरत बनकर गाउ में रही थी, अब भी इसी जील में रहती है, और जब वहाँ कोई नहीं होता, तब वह सतह पर भी आती है